दोस्तों, अगर आपका भी सपना है किसी विदेशी लड़की से फ्री में शादी करने का तो वो इस देश में पूरा हो सकता है। और ये कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर आपको एक दिन के खानों के पैसों से कम में बहुत खूबसूरत लड़कियाँ मिल जाती हैं और आप इनको अपने होटल या घर में ले जाकर इनके साथ मज़े कर सकते हैं। और ये देश आने वाले वक्त में मज़े के लिए थाईलैंड को पीछे छोड़कर नंबर वन बनने वाला है। तभी तो यहाँ पर भारत और दुनिया भर के कोने कोने से लोग अपने दिलों के अरमान पूरे करने के लिए आ रहे हैं। थाईलैंड। दोस्तों, हम सभी लोग जानते हैं कि थाईलैंड किस चीज़ के लिए मशहूर है। दोस्तों, आज के समय में सभी युवा लड़कों का यही सपना है कि वो कभी न कभी थाईलैंड ज़रूर जाएँ और वहाँ जाकर वो अपनी ज़िंदगी के मज़े लूटें। और आज के वक्त में थाईलैंड मौज मस्ती के मामले में नंबर वन देश है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि थाईलैंड में ये काम वियतनाम युद्ध के दौरान शुरू किया गया था। और आज के वक्त में थाईलैंड के मसाज पार्लर पूरी दुनिया में फ़ेमस हैं, जहाँ पर आपको कई तरह की बॉडी मसाज दी जाती है। और यहाँ पर आपको हमेशा राजकुमार की तरह ट्रीट किया जाता है। कोलंबिया। दोस्तों, कोलंबिया की लड़कियों और महिलाओं की खूबसूरती हूबहू भारतीय महिलाओं की खूबसूरती के जैसी होती है। और कोलंबिया एक ऐसा देश है जहाँ पर महिलाओं की सबसे ज़्यादा तस्करी होती है और इस देश में रात होते ही मौज मस्तियाँ शुरू हो जाती हैं और सरकार ने इसके लिए एक लीगल कानून भी बना के रखा हुआ है। और सबसे कमाल की बात है कि यहाँ की महिलाएँ और लड़कियाँ बिना किसी दबाव के अपने मनपसंद लड़के को अपने साथ ले जाती हैं और वो उनके साथ तब तक मज़े करती हैं जब तक उनका और सामने वाले का मन एक दूसरे से भर ना जाए। और यहाँ की महिलाएँ और लड़कियाँ भारतीय लड़कों को खूब पसंद करती हैं और इसी के साथ वो आपको अपने घर में रखती हैं और आपके ऊपर खूब पैसे उड़ाती हैं। नीदरलैंड। दोस्तों, अगर आपका कोई दोस्त नीदरलैंड या एम्स्टर्डम जाने की बात कर रहा है तो आप समझ जाइएगा कि वो ज़िंदगी के मज़े लूटने जा रहा है। दोस्तों, नीदरलैंड एक्स कैपिटल देशों में से एक है, जहाँ पर आप कहीं भी, कभी भी, कैसी भी मस्ती कर सकते हैं और यहाँ पे भी आपको पटाया जैसी फील आ जाएगी। और इस देश में लड़का लड़की को मज़े करने की फुल आज़ादी है और वो इस चीज़ को कहीं भी कर सकते हैं। और इसीलिए ये देश अपने रंगीन कामों के लिए जाना जाता है, जर्मनी। दोस्तों, आज के वक्त में जर्मनी फ्री एजुकेशन और फ्री बियर के लिए जाना जाता है, लेकिन ये देश बियर और एजुकेशन के साथ साथ लड़कियों के लिए भी जाना जाता है। और इस देश में वेश्यावृत्ति लीगल है। और दोस्तों, ये एक ऐसा देश है जहाँ पर सबसे ज़्यादा ऐसे बीच मिलते हैं जहाँ पर लोग बिना कपड़ों के लेटे रहते हैं। और इस देश की कमाल बात यह है, अगर आपकी पर्सनैलिटी कमाल की है तो यहाँ की लड़कियाँ आपको कभी भी उठा कर ले जा सकती हैं। क्योंकि जर्मनी में बड़े घरों की लड़कियाँ स्मार्ट और फिट लड़कों को ढूंढती हैं और उसके बाद वो उनको अपने साथ ले जाती हैं, उनके साथ मज़े करती हैं और उनके ऊपर खूब पैसा लुटाती हैं। बस इसके लिए आपकी कद काठी तगड़ी होनी चाहिए और आप लंबे रेस के घोड़े होने चाहिए। बुल्गेरिया। दोस्तों, अगर आपका भी सपना है कि किसी विदेशी लड़की से शादी करने का तो वो सपना आपका इस देश में पूरा हो सकता है। क्योंकि बुल्गेरिया में लड़कियों का एक ऐसा व्यापार लगता है, जिसमें छोटी उम्र की लड़कियों से लेकर बड़ी उम्र की लड़कियाँ शामिल होती हैं। यहाँ पर आप अपनी पसंद की किसी लड़की के साथ भी शादी कर सकते हैं। यहाँ की लड़कियाँ इस मेले में इसलिए शामिल होती हैं कि कई लड़कियों की घर की स्थिति ठीक नहीं होती और कई लड़कियाँ सिर्फ़ शादी के बाद मज़े लूटना चाहती हैं। और बुल्गेरिया के लोग इसको एक त्योहार की तरह मनाते हैं और हर साल हज़ारों भारतीय लोग यहाँ पर पहुँचते हैं इस त्योहार में एंजॉय करने के लिए। और ये मेला दुनिया भर में ब्राइड फेयर के नाम से जाना जाता है, जहाँ पर आपकी दुल्हन आपको सिर्फ़ 300 से 400 डॉलर में मिल जाएगी। मैक्सिको। दोस्तों, मैक्सिको एक ऐसा देश है जहाँ पर शराब पानी से सस्ती है और इस देश का यही सबसे बड़ा कारण है कि दुनिया भर के लोग यहाँ पर शराब पीने के लिए आते हैं और इन देशों में मौज मस्ती करने के लिए आपको बहुत कम पैसा देना होता है, जिसकी वजह से दुनिया भर के लोग यहाँ पर खींचे चले आते हैं। ब्राज़ील। दोस्तों, आज के वक्त में ब्राज़ील एक ऐसा देश है जो कि।
वेश्यावृत्ति को सपोर्ट करता है और ये देश अपने देश की महिलाओं को जर्मन, स्पेनिश, चाइनीज़ और ऐसी बहुत सारी लैंग्वेजों को सिखाता है ताकि दुनिया भर के लोग जब इनके पास पहुँचे तो वो इनकी बातों को बहुत आसानी से समझ सकें और वो दुनिया के किसी भी देश के इंसान के साथ उसी की लैंग्वेज में बात करे और उनके साथ एंजॉय करे। और जिस तरीके से ब्राज़ील इस चीज़ को बढ़ावा दे रहा है, व्यापार में थाईलैंड को पीछे छोड़कर नंबर वन देश बन जाएगा। वैसे आपको पटाया में सबसे अच्छा क्या लगता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।